आज हम सुपर टेस्टी गरम मसाला चाई बनाएंगे और ये सर्दियों में तो बहुत बहतर चाई बनती है तो आपको आज बैस्ट ट्रिक बता रही हूँ मैं मसाला चाई की तो चलिए फटा फट से रेसिपे स्टार्ट कर लेते हैं चाई तो हम सभी पीते हैं आज हम चाई का नया तरीका बता रहे हैं और जो कि सर्दियों में आपको मजा आ चाईगा बड़िया मसालेदार चाई पीने का तो मेरी रेसिपी आप ज़रूर ट्राइ कीजिएगा तो ये मैंने दो कप दूद लिया है और दूद में पानी डालना बहुत जरूरी होता है क्योंकि चाई जो है बिना पानी के मजा नहीं आता एकदम दूद वाली चाई पीने का कुछ मजा नहीं है तो उसमें पानी जरूर ही डाले यदि आप टेस्ट चाहते हैं तो ये मैंने दो कप दूद में एक कप पानी डाल दिया है और टोटल मैं तीन चमच पत्ती डाल रही हूं चाई पत्ती डाल रही हूं जिससे और 6 चमच क्योंकि मैं मीठी चाय पीती हूँ इसलिए मैंने 3 कप के साब से 6 चमच शक्कर डाल दी है और 3 चमच पत्ती डाली है मैं इस टैप से ही चाय बनाती हूँ और आपको कम पत्ती पसंदो या कम शुगर पसंदो तो आप डाल सकते हैं एक उबाली आने के बाद आप अद्रक डाल दीजिए मैंने अद्रक डाल दिया है इसमें उबाली आने लगी थी और अद्रक हमेशा एक उबाली पर ही डालना चाहिए तो ये देखिए हलका सा उबाल आने लगा था तभी मैंने इसमें अद्रक डाल दिया था अब मैं एक सीक्रेट चीज डाल रही हूँ जिससे आपके चाय में एक जबरजस्त टेस्ट आ जाएगा ये गरम मसाला है ये चाय में आप चुटकी भर गरम मसाला डालना है जादा नहीं डालना है और ये देखिए बहुती अमेजिंग मसालेदार चाय बनकर रेड़ी हो जाएगी आप जरूर जरूर इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए अगा और सर्दी के मौसम में तो कुछ ज़्यादा ही मज़ा आ जाता है इस टाइप की चाय पीने का गरम मसाले में काफी सारी चीजे होती है इसलिए हम गरम मसाला डाल दें चाय में तो काफी अच्छी बड़िया सी चाय बन जाती है और बड़िया आप चमस से ला दीजिए बिलकुल होटल वाली मसालेदार चाय बनकर रेड़ी हो जाएगी तीन से चार मिनिट में या पांच मिनिट में आपकी तीन कप चाय बनकर रेड़ी हो जाएगी अब में एक सर्फ कर देती हुए बड़िया गरम गरम चाय आप पीजिएगा और आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिएगा आपकी चाय कैसी बनी कमेंट बॉक्स में पुषकार